NAMASKAR DOSTO, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z epathshala में। दोस्तों, आज के इस VIDEO में हम INDIAN GEOGRAPHY का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखने वाले हैं। इससे आपका UPSSSC PET के एग्ज़ाम में एक या दो नंबर के क्वेश्चन आना कंफर्म है। इसे हम दो VIDEO में कंप्लीट करेंगे। आज के इस VIDEO में हम थ्योरी पार्ट कंप्लीट करेंगे, जिसमें ऑलमोस्ट 90% मैं आपको सभी नदियों के बारे में इस VIDEO में बता दूंगा। कुछ छोटी-मोटी नदियां रह जाएंगी, उन्हें मैं नेक्स्ट VIDEO में आपको बताऊंगा। और साथ ही 50 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि किसी न किसी एग्ज़ाम्स में आए हुए हैं और कुछ क्वेश्चन UPSSSC के आज तक कराए गए एग्ज़ाम्स में भी आए हुए हैं, वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को हम देखेंगे। उसके बाद में इस VIDEO की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप मेरा Telegram channel study with ashutosh sir join कर लीजिए, जिसमें आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ में ही आप जो है इस VIDEO को पूरा शुरुआत से लेकर आखिरी तक एकदम देखिएगा, जिसमें आपको एक भी कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो फिर बाहर से आए। इसमें सारे क्वेश्चन आपके इसमें कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक, चलते हैं आज का VIDEO हम शुरू करते हैं और जानते हैं हम इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें पता होनी चाहिए भारत की नदियों के बारे में। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि अपवाह तंत्र किसे कहते हैं। भारत की नदियों में आपने सबसे पहले जानना होगा आपको एक शब्द अपवाह तंत्र। ठीक, अपवाह तंत्र में अपवाह जो होता है, अपवाह शब्द एक क्षेत्र के नदी तंत्र की व्याख्या करता है। ठीक, एक क्षेत्र के, जैसा कि भारत की व्याख्या करेगा, नदी तंत्र की व्याख्या करेगा, तो ये भारत का अपवाह तंत्र हो जाएगा। ठीक, तो भारत में जो अपवाह तंत्र है वो कैसा है? ठीक, भारत के अपवाह तंत्र का नियंत्रण मुख्यतः भौगोलिक आकृतियों के द्वारा होता है। ठीक, और इस आधार पर जो है दो भागों में बटी हुई हैं भारत की नदियां, किसमें किसमें, एक और दो। एक जो है हिमालय की नदियां हैं, दूसरी जो है वो हमारी प्रायद्वीपीय नदियां हैं। जो हमारी हिमालय की नदियां हैं, ठीक, नदियां, और भारत के दो मुख्य भौगोलिक क्षेत्रों से उत्पन्न होने के कारण हिमालय तथा प्रायद्वीपीय नदियां एक दूसरे से दोनों अलग-अलग होती हैं, भिन्न होती हैं। हिमालय की अधिकतर नदियां बारहमासी नदियां होती हैं। ये जो है नदियां बारह मास इसमें पानी रहता है। ठीक, इसमें जो है पूरे साल पानी रहेगा, इसमें पूरे साल पानी नहीं रहेगा, क्योंकि जो ये बारहमासी नदियां होती हैं हिमालय की, उसमें क्या होता है, ऊंचे पर्वतों से पिघलने वाला हिम द्वारा, हिम द्वारा उसमें जल प्राप्त होता रहता है और वर्षा वाला जल भी प्राप्त होता है उसे। ठीक, हिमालय की जो दो मुख्य नदियां हैं वो कौन सी हैं, एक सिंधु, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, दूसरी हमारी ब्रह्मपुत्र।
इसके बारे में भी हम पूरा अच्छे से आगे जानेंगे। ठीक, इस पर्वतीय श्रृंखला के उत्तरी भाग से निकलती हैं ये। ठीक, कहाँ से निकलती हैं? हिमालय के उत्तरी भाग से निकलती हैं। इन नदियों के पर्वतों को काट कर गार्जों का, का निर्माण किया है। ठीक, हिमालय की नदियाँ अपने उत्पत्ति के स्थान से लेकर समुद्र तक बहुत ही लंबे लंबे रास्ते तय करती हैं। सिंधु, ब्रह्मपुत्र, ठीक, ये अपने मार्ग के ऊपर ऊपरी भागों में तीव्र अपरदन क्रिया करती हैं। अपरदन क्रिया मतलब क्या होता है? यह जो है पहाड़ों को काटकर वहाँ से मिट्टी और अपने साथ भारी मात्रा में सिल्ट और बालू, ठीक, का संवहन करती हैं। ठीक, और मध्य एवं निचले भागों में ये नदियाँ विसर्प, गोखुर झील तथा अपने बाढ़ वाले मैदान में बहुत सी अन्य निक्षेपण आकृतियों का निर्माण करती हैं। जब अपना नीचे का इलाका इनका आ जाता है, वहाँ पर ये क्या करती हैं, बाढ़ इनकी वजह से आती है। ठीक, इसके बाद में जो हमारी ये प्रायद्वीपीय नदियाँ होती हैं, प्रायद्वीपीय नदियाँ जो होती हैं मौसमी होती हैं। जब मौसम होता है तब इसमें ज़्यादा पानी होता है। ठीक, ये वर्षा पे ही निर्भर ज़्यादातर करती हैं, वर्षा पे निर्भर करती हैं। ठीक, शुष्क मौसम में बड़ी नदियों का जल भी घटकर छोटी छोटी धाराओं में बहने लगता है। जो बड़ी नदियाँ भी प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं वो भी हिमालय की नदियों की तुलना में प्रायद्वीपीय नदियों की लंबाई जो है वह कम होती है और छिछली होती है। ठीक, चलिए अब हम जो है सबसे पहले आगे बढ़ते हैं, हिमालय की नदियों में जानते हैं हिमालय की नदियों के बारे में। हिमालय की नदियाँ जो हैं हमारी वह सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। ठीक, कौन कौन सी? सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, ये आपको बताया। ठीक, ये लंबी नदियाँ लंबी हैं और अनेक महत्वपूर्ण एवं बड़ी सहायक नदियों नदियाँ आकर इसमें मिलती हैं। किसी नदी तथा उसकी सहायक नदी को नदी तंत्र कहा जाता है। ठीक, चलते हैं हम आगे बढ़ते हैं। हिमालय की कौन कौन सी नदियां हैं ये देखिए, ये सिंधु है यहाँ पे बह रही है। ठीक, ये देख सकते हैं आप सिंधु नदी यहाँ से ये बहती हुई। ठीक, गंगा नदी ये बह रही है, ये गंगा नदी है आपकी, इसमें आप देख सकते हैं अच्छे से। ये ये आपकी यहाँ से ये है, ये आपकी ब्रह्मपुत्र नदी है।
बह रही है ये। ठीक, चलते हैं अब जानते हैं आगे हमारा हिमालय की जो नदियां हैं वह पूर्ववर्ती अपवाह के उदा, की उदाहरण होती हैं। यह हिमालय के उत्थान क्रम में निरंतर अपरदन कार्य करती हैं, अतः इसके द्वारा गार्ज, महाखंड आदि निर्माण किया जाता है। इस प्रकार की नदियां जो हैं सिंधु है, सतलज है, गंगा है और ब्रह्मपुत्र है। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। गंगा जो है वो भारत की सबसे लंबी नदी है, जिसका उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री के गोमुख से होता है। और गंगा की लंबाई कितनी है? गंगा की लंबाई जो है वो पच्चीस पच्चीस किलोमीटर, मतलब 2525 किलोमीटर है गंगा की लंबाई टोटल। ठीक, कहाँ से निकलती है ये बार बार पूछा जाता है। इसका उद्गम कहाँ है? गो गंगोत्री के से के गोमुख से होता है। ठीक, फिर उसके बाद टिहरी में इसमें भिलंगना और देवप्रयाग में अलंकन अलकनंदा नदी आकर मिलती है गंगा नदी में। ठीक, भगीरथी और अलकनंदा का संयुक्त रूप ही गंगा कहलाता है। गंगा जो है वो हमारी दो नदियों से मिलके बनी है। ये देखिए इसको आप यहाँ पे, ये भगीरथी नदी है, ये आपकी हमारे जो है अलकनंदा नदी है। ये दोनों मिलके यहाँ पे मिल गई। यहाँ पे आके इनको जो है कहा जाता है गंगा नदी बन जाती हैं। गंगा जो है हरिद्वार में मैदानी भागों में प्रवेश करती है। गंगा झारखंड की सीमा पर स्थित राजमहल की पहाड़ी के उत्तर की ओर प्रवाहित होती हुई पश्चिम बंगाल के फरक्का नामक स्थान पर यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है। यहाँ पर बांग्लादेश में इसका नाम क्या होता है? पद्मा होता है इसका नाम। उसके बाद में बांग्लादेश में यह ब्रह्मपुत्र से मिलने के बाद संयुक्त धारा गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी ये ये देखिए यहाँ पे आके ये मिल रही हैं। ठीक, ये दोनों मिल कर के मेघना चल आगे चलकर मेघना में मिल जाती हैं एवं मेघना के नाम से ही बंगाल की खाड़ी में अपने जल का त्याग करती हैं और अपने मुहाने पर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा निर्माण करती हैं। ठीक, अब आगे देखते हैं। अलकनंदा नदी जो है वह चमोली, टिहरी, पौड़ी गढ़वाल ज़िले से होकर बहती है। हमारी जो अलकनंदा नदी है ये टिहरी, पौड़ी गढ़वाल और एक चमोली ज़िले से होकर बहती है। यहीं पर ही आदि शंकराचार्य द्वारा बनाया हुआ पीठ जो है बद्रीनाथ स्थापित है। ठीक, चार पीठों में से केदारनाथ से रुद्रप्रयाग की ओर बहने वाली नदी मंदाकिनी है, मंदाकिनी नदी। ठीक, यह चोराबारी ताल से निकलती है तथा सोनप्रयाग में काली गंगा से मिलती हुई आगे बढ़ती है और केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य प्रवाहित होने वाली नदी मंदाकिनी है।
रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है। अलकनंदा से यहाँ पे रुद्र पे जो है रुद्रप्रयाग में अलग मंदाकिनी नदी मिल जाती है। ठीक, केदारनाथ मंदाकिनी नदी के तट पर अवस्थित है। यहाँ पे आती है मंदाकिनी नदी इधर से। ठीक, ये है आपकी मंदाकिनी नदी यहाँ पे। ठीक, समझ गए। ये आके यहाँ पे रुद्रप्रयाग में इससे मिल जाती है और यहीं पे ही केदारनाथ भी स्थित है। ग्रीन कलर का बना दे रहा हूँ आपको, ये है केदारनाथ। यहाँ से आके ये मंदाकिनी नदी यहाँ पर रुद्रप्रयाग में मिल मिल जाती है अलकनंदा नदी से। ठीक, ये चीज़ बताया गया है। अलकनंदा शिवलिंग शिखर के उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी भाग अलकापुरी स्थित सतोपंथ शिखर के हिमनद से निकलती है। ठीक, अलकनंदा नदी जो है, अलकनंदा ये जो है इस पर्वत को कहते हैं शिवलिंग शिखर। ये जो है ये शिवलिंग शिखर है। ठीक, समझ गए। अब आगे देखते हैं, हिमालय से निकलने वाली बहुत सी नदियां आकर गंगा में मिलती हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख नदियां कौन-कौन सी हैं जो कि गंगा में मिलती हैं, कौन-कौन सी हैं? रामगंगा, शारदा, घाघरा, गंडक, कोसी और यमुना। ये जो है प्रमुख नदियां हैं जो गंगा नदी में मिलती हैं आके। देखिए ये गंगा यहाँ पे बन गई, गंगा चली यहाँ से, ये देखिए गंगा नदी बह रही है। ठीक, ये गंगा नदी बहते के बहते ये देखिए ये गंगा नदी बहती जा रही है। ठीक, फिर आगे जाके ये बांग्लादेश में हो गई, चली गई, हुगली नदी बन गई। ठीक, अब इसमें देखिए बताया गया है इनकी जो है प्रमुख नदियाँ कहाँ हैं, कौन-कौन सी हैं। ये हो गई, ये प्रमुख नदी इनकी रामगंगा, ये देखिए आके यहाँ पर मिल जा रही है इनसे। ठीक, फिर उसके बाद काली, ये देखो, देखिए अभी काली बताया, नदी बताया गया था, ये आपसे यहाँ मिल गई है। ठीक, उसके बाद में घाघरा नदी, ये देखिए शारदा आगे मिल के यहाँ कोरिलिया, ये घाघरा नदी हो गई। ठीक, जो कि आगे आके यहाँ पर मिल गई। उसके बाद में गंडक नदी, गंडक नदी ये रही, ये आके मिल गई गंगा नदी से यहाँ पे। फिर उसके बाद में हमारी यमुना, यहाँ से यमुनोत्री से निकलते हुए ये यमुना नदी हमारी बहते हुए आके कहाँ पर मिलती है, प्रयागराज में मिल गई। ठीक, गंगा नदी से। फिर ये गंगा नदी आगे चलती चली गई। ठीक, ये तो जो है गंगा नदी की मुख्य सहायक नदियां हैं। इसके अलावा देखिए गोमती दिख रही है, सई दिख रही है, राप्ती भी एक तरीके से आ रही है। ठीक, सोन नदी है, ये सब नदियां भी जो हैं गंगा की। कोसी नदी, ये देखिए कोसी नदी यहाँ पे है।
ये भी आके गंगा जी से मिल रही है, ये भी इसकी सहायक नदी है। ठीक, चलते हैं अब आगे देखते हैं सभी नदियों के बारे में एक एक करके। यमुना नदी जो है, यमुना नदी के बारे में यम पूछी जाने वाली चीज़ें जो हैं वो सब इसमें एक एक नदी के बारे में लिखी हुई हैं। ठीक, यमुना नदी कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। ये जगह जो है इसका नाम है यमुनोत्री। ठीक, यमुनोत्री से निकलती हैं। गंगा के दाहिने किनारे के समानांतर बैठी हैं। ये देखिए साम गंगा के दाहिने किनारे समानांतर बहती हैं, मतलब इसके साथ में समानांतर बह रही हैं। और उसके बाद में प्रयागराज में आकर गंगा जी से मिल जाती हैं। यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद के बंदरपुछ चोटी के पास उद्गम हुई है। यमुनोत्री में कहाँ पे उद्गम इनका हुआ है? बंदरपुछ चोटी के पास में। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ चंबल, बेतवा, केन है। देख लीजिए ये यमुना जी बह रही हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पे ये चंबल नदी आके यहाँ पर आके मिल गई। ठीक, उसके बाद में चंबल और कहा कौन सी कहा गया है मेन? बेतवा और केन। बेतवा नदी ये देखिए ये आके यहाँ पे मिल गई। ठीक, ब्लू कलर में कर लेते हैं, ये ब्लू कलर में यमुना नदी की सहायक नदियाँ हैं ये। ठीक, और केन नदी कहाँ है? ये देखिए केन नदी ये मिल गई आके इनसे, यमुना जी से। ठीक, ये समझ में आ गया आपको। उसके बाद में आगे फिर हमारी नदी हमारी शारदा नदी। शारदा नदी जो है वो उसका उद्गम कहाँ होता है? हिमालय के मिल, मिलाम हिमानी से निकलती है। प्रारंभ में इसको क्या कहते हैं? गोरी गंगा कहते हैं। भारत नेपाल सीमा पर इसे जो है काली नदी कहते हैं। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में आकर यह जो है घाघरा नदी से मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पे आकर यह घाघरा नदी से मिल जाती है। ठीक, ये भारत और नेपाल के सीमा पे बहती है। इसके बाद में देखेंगे कोसी नदी। कोसी नदी जो है हमारी नेपाल हिमालय से निकल कर गंगा नदी में मिल जाती है। यह प्रायः मार्ग बदलने की प्रवृत्ति के कारण इसमें भीषण बाढ़ आती है और इसी को बंगाल का शोक कहा जाता है। बहुत बार जो है यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ बंगाल का शोक किसे कहते हैं? बंगाल का शोक कहा जाता है कोसी नदी को। देखिए कोसी नदी ये है, ये जो है बार बार मार्ग अपना बदलती है, जिसकी वजह से यहाँ बंगाल में, पश्चिम बंगाल में बाढ़ बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो इसे इसलिए बंगाल का शोक कहा जाता है। गंडक, ये देख लिया ना, ये रही कोसी नदी आपकी। ठीक, उसके बाद में गंडक नदी। गंडक नदी नेपाल हिमालय से निकलकर पटना के निकट सोनपुर में गंगा से मिलती है। त्रिवेणी नहर में गंडक नदी से पानी आता है। यह पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। ठीक, देखिए देखिए यहाँ से ये उद्गम हुआ इसका गंडक नदी का, ठीक, नेपाल हिमालय के निकट पटना से, ठीक, सोनपुर में। फिर उसके बाद में यहाँ पे गंगा में मिल गई है सोनपुर में, ठीक, यहाँ पे सोनपुर है, ये गंडक नदी सोनपुर में मिल जाती है गंगा जी से, ठीक। चलते हैं अब आगे देखते हैं अगला हम रामगंगा नदी के बारे में जानते हैं। रामगंगा नदी जो है उद्गम इसका कहाँ होता है? उत्तराखंड के पौड़ी गढ़ गढ़वाल में। ये देखिए रामगंगा बह रही है यहाँ पे, ये ठीक गंगा जी से मिल गई आके। ये जगह कौन सी है? पौड़ी गढ़वाल जगह है इसका नाम, ठीक। क्षेत्र दूधा टोली श्रेणी से होता है। अमरकंटक के पठार से निकलने वाली सोन गंगा के नदी दक्षिण तट की मुख्य सहायिका है, जो पठार के किनारे पर जलप्रपातों की एक श्रृंखला बनाती हुई उत्तर दिशा की ओर बहती है तथा पटना के निकट गंगा में मिल जाती है, ठीक। राम गंगा जो है ये देखिए यहाँ पे पटना के निकट गंगा जी में मिल गई यहाँ पे, ठीक। ये हो गई हमारी रामगंगा नदी। ये जो है जलप्रपातों की एक श्रृंखला बनाती है। दामोदर नदी, दामोदर नदी जो है हमारी झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र से निकलती हुई, ये देखिए ये रही दामोदर नदी यहाँ पे आपकी, ठीक। दामोदर नदी ये है, यहाँ से ये बह रही है, यहाँ पे आकर हुगली नदी से मिल रही है ये, ये हमारी हुगली नदी हो गई, ठीक। फिर दामोदर नदी में अचानक बाढ़ आ जाने के कारण इसे बंगाल का अभिशाप कहा जाता है। इसकी वजह से बंगाल में जो है बाढ़ आ जाती है बार बार, तो इसलिए इसे बंगाल का अभिशाप भी कहते हैं। फिर चंबल नदी मध्य प्रदेश के लिए के महू के निकट से निकलती है। चंबल नदी हमारी देखिए कहाँ है, चंबल नदी ये बनी है, यहाँ से ये बन के जो है जाके यमुना जी में मिल रही है। यह पहले उत्तर दिशा में प्रवाहित होकर कोटा राजस्थान के निकट गार्ज का निर्माण करती है। यह नदी राजस्थान के सवाई माधोपुर और धौलपुर से होती हुई अंत में यमुना से जाकर यहाँ पर मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पे मिल गई यमुना से। उसके बाद में गोमती नदी, गोमती नदी का उद्गम जो है कहाँ से होता है? गोमत ताल से। और उसके बाद में फुलहर झील पीलीभीत उत्तर प्रदेश में यह गंगा नदी का एकमात्र सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदान में होता है।
ये भी गंगा नदी की एक सहायक नदी है। गोमत ताल से इसका उद्गम होता है फुलर झील के, और उसके बाद में गंगा नदी में मिल जाती है जाकर। ये देख लीजिए, ये आपके पास में एक चार्ट भी दे दिया है मैंने, बना दिया है कि कौन सी नदी कहाँ पे मिलती है और कहाँ पर जाके मिल जाती है। गंगा नदी उद्गम इसका होता है गंगोत्री हिमानी गोमुख से और बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। यमुना नदी यमुनोत्री हिमानी बंदरपुच्छ के गंगा नदी में प्रयागराज में इलाहाबाद में मिल जाती है ये। शारदा या काली नदी मिलाम हिमानी से निकलती है, इसका उद्गम होता है और घाघरा बाराबंकी में जाकर मिल जाती है। कोसी नदी गोसाई थान नेपाल हिमालय में उद्गम होता है और गंगा नदी मिलती है। गंडक नेपाल हिमालय और गंगा सोनपुर पटना में मिलती है। रामगंगा दूधा टोली श्रेणी उत्तराखंड में और गंगा नदी से ये मिल जाती है। सोन जो है अमरकंटक पठार और गंगा में पटना में मिल जाती है। दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार में इसका उद्गम होता है और हुगली कोलकाता के निकट जो है मिल जाती है ये गंगा नदी से, हुगली नदी से। ठीक, चंबल जो है नदी वह महू मध्य प्रदेश में इसका उद्गम होता है, यमुना से मिल, मिलती है इटावा के निकट। यहाँ पर क्या है इटावा, ठीक, इस जगह पे। और गोमती जो है गोमत ताल फुलर झील से होती है और कहाँ मिल जाती है, गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक, अब देखते हैं हमारा गंगा नदी तंत्र इस तरह से ख़त्म हो जाता है। जितनी उसकी नदियां हैं और सहायक नदियां हैं वो आपको हमने बता दी हैं। अब जो है हमारा आता है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र जैसे गंगा है वैसे ही ये भी बहुत ही बड़ा नदी तंत्र है। ठीक, यह क्या है, तिब्बत से निकलने वाली ब्रह्मपुत्र नदी जो है तिब्बत से निकलने वाली यरलुंग जंगबो नदी को भारत में ब्रह्मपुत्र नदी कहते हैं। चाइना में इसका नाम क्या है, यरलुंग जंगबो, चाइनीज टाइप से नाम है इसका। ठीक, इसको भी याद रखिएगा, हो सकता है पूछा जा सके। ठीक, पश्चिमी तिब्बत के के आंगसी ग्लेशियर से निकलती है ये, पश्चिमी तिब्बत का यहाँ पे के आंगसी ग्लेशियर है। ठीक, आंगसी ग्लेशियर यहाँ से ये निकलती है। हिमालय के समानांतर पूर्व की ओर बहती है, ये आगे बढ़ती है। फिर नामचा बरवा शिखर के पास पहुंचकर यह अंग्रेजी के यू आकार को बनाती है। ठीक, अंग्रेजी का देखिए यहाँ पे ये यू आकार में लगभग बनाया है इसने। ठीक, उसके बाद में अरुणाचल प्रदेश के हमारे यहाँ भारत में प्रवेश करती है।
कहाँ पर? अरुणाचल प्रवेश प्रदेश में ये प्रवेश कर गई। ये हमारा भारत का हिस्सा है। उसके बाद में आगे असम प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नाम से यहाँ पर ये हम लोग इसको जानते हैं। ये देखिए बह रही है हमारी ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक। फिर बांग्लादेश पहुँचती है ये। जब बांग्लादेश पहुँचती है तो इसका नाम जमुना नदी से इसको कहा जाने लग जाता है, जमुना नदी। ब्रह्मपुत्र जो है उसकी तिब ये जान लीजिए कि तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रह्मपुत्र नदी है और इरावदी और मेकांग नदियाँ, ये जो है अपने नदी अपने ऊपरी पाटों में संकीर्ण और समानांतर पर्वत श्रेणी से होकर प्रवाहित होती हैं। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं ये भी जान लीजिए कहाँ से। ब्रह्मपुत्र सतलज सिंधु नदी का स्रोत जो है तिब्बत की मानसरोवर झील के पास में है। ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो या सापू या होगा, ठीक, सापू नदी के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? हमारी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं जयमोली और तीस्ता और कामेग, उसके बाद में सुबनसिरी और हम धनसिरी सिरी और दिहांग, संकोश और लोहित, ये जो हैं ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं, ठीक ना। ये देखिए बनी हुई है सुबनसिरी, लोहित ये है, ठीक। चलिए अब देखते हैं सभी नदियों के बारे में ब्रह्मपुत्र की सहायक। लोहित नदी पूर्वी तिब्बत के जयालचू पर्वत से निकलती है। यह नदी अरुणाचल प्रदेश तथा असम में भी बहती है। श्री नदी के बारे में जानते हैं। सुबनसिरी नदी का उद्भव जो होता है वह हिमालय क्षेत्र से होता है। असम, अरुणाचल प्रदेश तथा तिब्बत क्षेत्र में ये भी बहती है। बराक नदी के बारे में जानते हैं, ये भी जो है ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। मणिपुर पहाड़ी से निकलकर मिजोरम तथा असम में बहती हुई बांग्लादेश में ये प्रवेश कर जाती है बराक नदी। हो सकता है पूछा जाए आपसे कि मणिपुर की पहाड़ियों से निकलती है कौन सी नदी, तो बराक नदी आपका ऑप्शन आंसर होगा। फिर देखते हैं हम असम घाटी में। असम घाटी में ब्रह्मपुत्र नदी गुफित जलमार्ग बनाती है, जिनमें कुछ बड़े नदी द्वीप भी मिलते हैं और इसमें विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है तिब्बत का पठार, जिसे चेंगता क्वाई तिब्बत पठार के नाम से जाना जाता है। समुद्र तल से औसतन 4500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसे विश्व की छत भी कहा जाता है। विश्व की छत पूछा जाए आपसे तो तिब्बत का पठार है आंसर। ठीक, अब देखें आगे 2.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वाले पठार से निकलने वाली ये नदियाँ कौन-कौन सी हैं। एक जान लीजिए, तिब्बत के पठार की बात हो रही, तिब्बत के पठार की कुल क्षेत्रफल जो है 2.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर है। यहाँ से यांगसी नदी निकलती है, हांगहो नदी निकलती है, सिंधु नदी निकलती है, सतलज नदी निकलती है, ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है, मेकांग नदी निकलती है, सालवनी नदी निकलती है। मतलब टोटल कितनी नदियाँ निकलती हैं? सात नदियाँ इससे निकलती हैं तिब्बत के पठार से। ठीक, देख लीजिए। अब आगे बढ़ेंगे हम, आगे हम देखेंगे क्या अपना दक्षिण भारत की नदियाँ कौन-कौन सी हैं। ठीक, की नदियाँ और साथ में सिंधु नदी तंत्र भी देख लीजिए अभी आप यहीं पे ही पहले साथ में समझ लीजिए। सिंधु नदी का उद्गम जो है कहाँ से होता है? मानसरोवर झील से होता है। ये रही, ठीक, सिंधु नदी का उद्गम मानसरोवर झील के निकट तिब्बत में होता है। फिर उसके बाद में पश्चिम की ओर बहती हुई ये बहना शुरू हुई, पश्चिम की ओर बहती हुई यह नदी भारत में लद्दाख में प्रवेश किया इसने। ठीक, इस भाग में यह एक बहुत ही सुंदर दर्शनीय गार्ज का निर्माण करती है यहाँ पर। ठीक, इस क्षेत्र में बहुत सी सहायक नदियाँ हैं इसकी, ये देखिए बहते हुए आ रही है। ठीक, ये अब इसकी इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? जास्कर, नूबा, श्योक तथा हुंजा नदी इस नदी में मिल जाती हैं यहाँ पे। ठीक, उसके बाद में ये सिंधु नदी बलूचिस्तान तथा गिलगिस्तान से ये सब पूरा होते हुए ये पाकिस्तान का एरिया है। यहाँ से ये जो है ये हमारा भारत के उधर का ये जो है ये पाकिस्तान का एरिया है। ठीक, तो गिलगित से बहते हुए अटक में पर्वतीय क्षेत्र से बाहर निकलती है, यहाँ पे निकल रही है पर्वतीय क्षेत्र से बाहर। फिर उसके बाद में इसमें इसकी जो सहायक नदियाँ हैं देखिए सतलज, सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम, ये सब इसकी जो है सहायक नदियाँ हैं। आपस में मिलकर जो है पाकिस्तान के मिठानकोट के पास, ये है मिठानकोट, मिठानकोट में जो है मिल जाती हैं ये सब आकर इसमें। ठीक, इसके बाद यह नदी दक्षिण की तरफ और फिर बहती है, दक्षिण की तरफ बहकर अंत में कराची में मिल जाती है आकर के।
इसके बाद में फिर ये नदी देखिए दक्षिण में आगे बहते हुए, ये देखिए यहाँ से बहते हुए दक्षिण में अंत में कराची से पूर्व की ओर अरब सागर में, यहाँ पे अरब सागर में मिल जाती है आकर। सिंधु नदी के मैदान का जो ढाल है यह बहुत ही धीमा है। ठीक, सिंधु जो है, सिंधु का जो द्रोणी है एक तिहाई से कुछ अधिक भाग भारत के जम्मू कश्मीर, जैसे ये इलाका हमारा है, ठीक, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक, और हिमाचल और पंजाब में, तथा शेष भाग जो है बाकी भाग जो है ये बह रहा है पाकिस्तान में। इसकी कुल लंबाई जो है वो कितनी है सिंधु नदी की? 2900 किलोमीटर। ठीक, ये विश्व की लंबी नदियों में से एक में मानी जाती है, गिनी जाती है। ठीक, चलिए अब हमारा आता है क्या, देखते हैं हम अपनी दक्षिण भारत की नदियाँ। दक्षिण भारत की नदियाँ कौन कौन सी हैं? दक्षिण भारत की नदियों में प्रायद्वीपीय समझ लीजिए नदियाँ आती हैं, कौन सी, जो कि प्रायद्वीपीय भाग में होती हैं। अभी तक हमने जो नदियाँ पढ़ी, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र और गंगा नदी तंत्र, वह जो है हमारा हिमालय की नदियाँ थीं। ठीक, अब जो है हम पढ़ेंगे आगे, वो हमारी होंगी प्रायद्वीपीय नदियाँ। इनमें क्या होता है, पानी की कमी होती है, वर्षा के जल की से ये बहती हैं। तो प्रायद्वीप दक्षिण भारत में मुख्य जल विभाजक का निर्माण पश्चिमी घाट द्वारा होता है, जो पश्चिमी तट से निकट उत्तर से दक्षिण की ओर स्थित है। प्रायद्वीपीय भाग अधिकतर नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा और तथा कावेरी पूर्व की ओर बहती हैं। ये चीज़ क्वेश्चन जो है पूछा जाता है बहुत बार कि पूर्व की ओर बहने वाली नदियों का नाम बताएं, इनमें से कौन सी नदी जो है पूर्व की ओर बहती है, तो ये महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। ठीक, तथा बंगाल की खाड़ी में जाकर के ये गिरती हैं। फिर प्रायद्वीपीय भाग में नर्मदा, ताप्ती, माही मुख्य नदियां हैं जो पश्चिम की ओर बहती हैं। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों का नाम बताइए, तो उसमें आपका नर्मदा, ताप्ती और माही हो जाएगा। ये देखिए नर्मदा नदी, ताप्ती कहाँ है, ये देखिए ताप्ती नदी। ठीक, ये सब जो है पश्चिम की ओर बहकर ज्वारनद मुख का निर्माण करती हैं। ठीक, अब नर्मदा नदी, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ होता है? मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी चोटी से होता है नर्मदा नदी का उद्गम। फिर कहाँ पे गिरती है ये? अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीप भाग की ये सबसे लंबी नदी है। सबसे लंबी नदी प्रायद्वीपीय भाग की जो है वो नर्मदा नदी है।
जो कि आपको हमने यहाँ पे ये बना के दिखाया था रेड कलर से। ठीक, इसके उत्तर में विंध्याचल और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत है। इन दोनों पर्वतों के बीच में यह हंस घाटी जिससे होकर नर्मदा बहती है, उसको हंस घाटी नहीं होगा, भ्रंश घाटी होगा यहाँ पे। ठीक, भ्रंश घाटी दोनों तरफ जब पहाड़ होता है और उसके बीच से नदी बहती है तो उसे भ्रंश घाटी कहते हैं। मतलब कि धंसी हुई, बीच में दो तरफ से पर्वत और बीच में घाटी धंसी हुई होती जो, उसको भ्रंश घाटी कहा जाता है। ठीक, इसके उससे होकर के जो है नर्मदा नदी बहती है। अब नर्मदा नदी के पश्चिम की ओर बहाव का कारण भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होना है, इसी वजह से ये पश्चिम की ओर बहती है। नर्मदा नदी की लंबाई टोटल कितनी है? तेरह सौ बारह किलोमीटर। बहुत बार लंबाई पूछी जाती है। नदी का जल ग्रहण क्षेत्र टोटल कितना है? अट्ठानबे हज़ार सात सौ छियानवे वर्ग किलोमीटर। में प्रवाहित होने के कारण नर्मदा नदी अपने मुहाने पर एक एस्चुरी, एस्चुरी का मतलब क्या होता है? एस्चुरी का मतलब होता है हमारा ज्वारनद मुख। ठीक, ज्वारनद मुख का निर्माण करती हैं। जबलपुर के निकट संगमरमर सालों में नर्मदा नदी गहरे गाढ़ से बहती है। जहां यह नदी तीव्र ढाल से गिरती है वहां धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। देखते हैं अब हम ताप्ती नदी। ताप्ती नदी जो है मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुलताई के निकट सतपुड़ा पहाड़ियों से निकलती है। इसकी लंबाई 724 किलोमीटर है। अपवाह तंत्र पैंसठ हज़ार एक सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात से प्रवाहित होती है यह नदी। यह नदी अरब सागर के ज्वारनद मुख का निर्माण करती है अरब सागर में। ये रही है हमारी, देखिए ये तरफ ताप्ती नदी है ये। ठीक, ये रही है हमारी ताप्ती नदी बह रही है ये। कहाँ पे? अरब सागर में जाकर ये मिल रही है। यहाँ पर ये ज्वारनद मुख का निर्माण करती है। अब इसके बाद में गोदावरी। गोदावरी जो है वो प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर की नदी है यह। यह नदी महाराष्ट्र में मुंबई के निकट नासिक के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। ठीक, गोदावरी नदी देखिए ये, ये बह रही है। ठीक, यहाँ से होकर ये इस तरह से बहती है। क्या है? त्र्यंबकेश्वर मुंबई के निकट त्र्यंबकेश्वर से इसका उद्गम होता है और दक्षिणी भारत, दक्षिण मध्य भारत को पार कर दक्षिण पूर्व की ओर बहती हुई बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है ये। ठीक, ये जाकर के यहाँ पर ये बंगाल की खाड़ी है, इधर बंगाल की खाड़ी जाकर ये मिल जाती है। प्रायद्वीपीय नदियों में जो गोदावरी अपवाह तंत्र है सबसे बड़ा तंत्र है और इसकी द्रोणी महाराष्ट्र, मतलब ये जहाँ जहाँ बहती है उसको इसका द्रोणी कहते हैं। महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, पांडिचेरी से ये बहती है। ठीक, तभी तो ये इतनी लंबी नदी है, इतने सभी राज्यों से होकर बहती है।
ये देखिए गोदावरी नदी आपकी यहाँ पे बनी हुई है, यहाँ से होते हुए ये बह रही है, बहते हुए ये आकर के बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कृष्णा नदी, ये है तुंगभद्रा नदी, ठीक। नर्मदा नदी ये देखिए गिर रही है यहाँ से। चलिए देखते हैं अब आगे सहायक नदियाँ। गोदावरी में जो है अनेक सहायक नदियाँ मिलती हैं। एक बात और भी जान लीजिए आप, गोदावरी की सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मंजीरा, इंद्रावती और बेनगंगा। ये जो हैं हमारी गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं, ठीक। अब गोदावरी नदी को बड़े आकार और विस्तार के कारण दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। जैसे इधर जो है हमारी तरफ नॉर्थ में गंगा जी हैं ये, उसी तरह उधर साइड में साउथ में इन्हें दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। कृष्णा नदी महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में महाबलेश्वर से 1400 किलोमीटर प्रवाहित होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये देखिए ये कृष्णा नदी है, ये कृष्णा नदी होकर के यहाँ से आते हुए ये बंगाल की खाड़ी में गिरी। देखिए लास्ट में जो है ये डेल्टा बनाया इन्होंने, जब नदियाँ आखिरी में छिछली हो जाती हैं, ये देखिए ये छिछली हो जाती हैं, इसको ही डेल्टा कहा जाता है, ठीक। इनका बहाव जो है बहुत कम हो जाता है, धीमा हो जाता है, इसको डेल्टा कहा जाता है, ठीक। और एक शब्द और भी आपको आया था आपके पास में, ज्वारनद मुख। ज्वारनद मुख जो होता है जहाँ पर सा, सागर से मिल रही होती हैं एकदम जो एरिया खारे पानी से और इनका मीठा पानी जिस जगह पे मिल रहा होता है उसे ही ज्वारनद मुख कहा जाता है, ठीक। फिर उसके बाद में तुंगभद्रा, कोयना, मालप्रभा, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मूसी, भीमा, इसकी जो है मुख्य सहायक नदियां हैं कृष्णा नदी की। और इसका कहाँ कहाँ से कौन कौन से राज्य से होकर बहती हैं? महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में ये फैली हुई है। ये देख लीजिए आप एक बार। और ये रही कृष्णा नदी, ठीक। यहाँ से देखिए तुंगभद्रा मिली इनसे, और भीमा नदी ये देखिए मिल रही है इनसे। हैं कोयना, मालप्रभा, ये सब छोटी छोटी नदियाँ इससे मिल करके इसकी सहायक नदियाँ बनती हैं। तब ये 1400 किलोमीटर अपना पूरा करती है। इसके बाद में आती है हम अगला हमारी नदी है महानदी। महानदी जो है भारत के पूर्व की नदी है, जो छत्तीसगढ़ में सिहावा पहाड़ी से निकलकर पूर्व की ओर बहती है। आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर लंबी यह नदी छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा से प्रवाहित हुई पारादीप के पास बंगाल की खाड़ी में डेल्टा के पास में निर्माण करती है डेल्टा का। एक चीज़ और आपको बता देते हैं आपको, वो चीज़ जो है कृष्णा नदी के बारे में है। कृष्णा नदी के बारे में क्या है? कृष्णा नदी जल विवाद के बारे में। कृष्णा नदी जल विवाद जो है वो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में है। ठीक, महाराष्ट्र के बीच में है। ये जो है उन्नीस सौ सत्तावन से चला आ रहा है। इसके निपटारे के लिए कई समितियां के अतिरिक्त जो है सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों आर एस बहावत, आर एस बहावत एवं ब्रजेश कुमार, ब्रजेश कुमार, ये भी बार बार क्वेश्चन पूछा जाने वाला है, की अध्यक्षता में कृष्णा नदी जल विवाद पर दो भिन्न न्यायाधिकरणों का गठन किया जा चुका है। ठीक, जो इसका विवाद सुलझाएंगे। ठीक, चलते हैं अब आगे देखते हैं हम अपनी अगली नदी कौन सी है, कावेरी नदी। कावेरी नदी का उद्गम जो है कर्ण-, कर्नाटक से होता है। कहाँ पे कर्नाटक में? कुंभ जिले लेके ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलकर 805 किलोमीटर लंबाई तथा सतासी हज़ार नौ सौ वर्ग किलोमीटर अपवाह क्षेत्र में प्रवाहित होती है। यह जो है तिरुचिरापल्ली के निकट बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसका अपवाह केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, संघ क्षेत्र पुडुचेरी में विस्तृत है। पहाड़ी से नीचे उतरते के पश्चात कावेरी नदी दक्कन पठार में प्रवाहित होती है, जहां यह श्रीरंगपट्टम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम द्वीपों का निर्माण करती है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि कावेरी नदी कौन-कौन से द्वीपों का निर्माण करती है। ठीक, और आपसे पूछा जा सकता है कि इसकी, देखिए ये रही कावेरी नदी, कौन-कौन से द्वीपों का निर्माण करती है ये पूछा जाएगा आपसे। किस किस राज्य में बहती है, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और पुडुचेरी में बहती है। द्वीपों का नाम शिव समुद्रम, श्रीरंगम द्वीपों का नाम है इसके। फिर कावेरी नदी की प्रमुख सहायक नदियां कौन सी हैं? अमरावती, भवानी और काबिनी जो ये हैं ये कावेरी नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं। ठीक, अब भारत की दृष्टि में आयतन की दृष्टि से सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी जो है वही बनाती है। शिव समुद्रम के नाम से जाना जाता है जिसका जलप्रपात। इसके द्वारा उत्पन्न बिजली जो है विद्युत मैसूर, बेंगलोर तथा कोलार स्वर्ण क्षेत्र, कोलार के जी एफ मूवी देखी होगी ना सभी ने, वो जो है यही उस क्षेत्र है। ठीक, कोलार स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान की जाती है। एचुरी जल की ऐसी अर्थ का एशिया संलग्न तटीय स्थलाकृति है, जहाँ नदियाँ द्वारा बहा कर लाए गए मलबे बहकर समुद्र में चले जाते हैं। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी थी। एक प्रकार के समुद्र नदियों के मिलन बिंदु को ज्वारनद मुख स्टोरी कहते हैं। स्टोरी नहीं होगा यहाँ, ठीक, एचुरी होगा, एस्चुरी। ज्वारनद मुख को ही एस्चुरी कहा जाता है। ठीक, विश्व की सबसे बड़ी एस्चुरी जो है वह सेंट लॉरेंस नदी है। अब कुछ छोटी छोटी नदियों के बारे में जान लेते हैं हम। क्या है? सतलज नदी। सतलज नदी का उद्गम जो है कहाँ होता है? तिब्बत में कैलाश पर्वत के मानसरोवर झील के पास में होता है। ठीक ठीक, उसके बाद कहाँ से? वहाँ पे राकसताल झील है, उससे होता है। ठीक, उत्तरी पश्चिमी दिशा में बहते हुए सिपकी दर्रे के पास हिमालय प्रदेश राज्य में यह प्रवेश करती है। यह हिमालय की श्रेणियों को काटकर गहरे गार्ज का निर्माण करती है। भारत में जो व्यास नदी के जल को एवं पाकिस्तान में रवि झेलम तथा चुनाव के जल को संग्रहित कर मिठानकोट पाकिस्तान के निकट सिंधु से मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई पंद्रह किलोमीटर है। ठीक, भारत में एक सिंधु जल, भारत और पाकिस्तान के बीच में एक सिंधु जल समझौता भी हुआ है। जो ये पांच नदियां हैं उसमें तीन नदियों का एक दो, ये देखिए, ये एक दो तीन चार पाँच, ये पांच नदियों में इन तीन नदियों का कंट्रोल भारत के पास है, इन दो नदियों का कंट्रोल जो है वह पाकिस्तान के पास में है, झेलम और चिनाब का। ठीक, और इसमें जो है हम लोग कोई बांध नहीं बना सकते, इन तीनों नदियों में हम बांध बना सकते हैं। इसी से ही जो है सतलज नदी से यहाँ से निकलती है इंदिरा नहर, जो कि सबसे लंबी नहर है। ठीक, ये बात भी जान याद रखिएगा। फिर देखते हैं हम सोन नदी। सोन नदी की उत्पत्ति कहाँ होती है? मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में अमरकंटक के पास से होती है। सोन नदी जो है मध्य प्रदेश में उद्गम होकर उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार से प्रवाहित होते हुए पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक, ये जाके बंगाल की खाड़ी में नहीं कहीं गिरती है, ये जो है सीधे गंगा में मिल जाती है। गंगा की सहायक नदी है। सोन नदी की प्रमुख सहायक नदियाँ जो हैं वो रिहंद और उत्तरी कोयल है। ठीक, चलिए अब आगे, कोसी नदी के पूर्वी नेपाल में गोसाई थान से निकलती है। कोसी की लंबाई जो है वो 720 किलोमीटर है। भागलपुर बिहार के समीप यह गंगा मिल जाती है। कोसी नदी की सात धाराएं हैं जिनमें अरुणा प्रमुख है। यदि अपना मार्ग परिवर्तन जो है बार बार करती रहती है, आकस्मिक बाढ़ लाने के लिए ये प्रसिद्ध है। बिहार का शोक कहा जाता है। बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये कि बिहार का शोक जो है किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। ठीक, दामोदर नदी के बारे में जानते हैं। दामोदर नदी उद्गम छोटा नागपुर पठार से होता है। ये देखिए कोयल नदी है, ये ठीक, और दामोदर नदी, दामोदर नदी आपकी कहाँ गई? ये रही, ये है दामोदर नदी आपकी। दामोदर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? छोटा नागपुर पठार से होता है। यह नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है। किसकी सहायक नदियाँ बनाकर जमुनिया और बरकी आदि हैं। दामोदर नदी रूपनारायण नदी के जल को संरक्षित करती हुई कोलकाता के हुगली से में मिल जाती है। दक्षिण में दक्षिण में जो है इसकी लंबाई कुल कितनी है? अड़तालीस किलोमीटर। कोलकाता के अड़तालीस किलोमीटर, कोलकाता के अड़तालीस किलोमीटर दक्षिण में हुगली से मिल जाती है ये। इसकी लंबाई कुल जो है पाँच सौ इकतालीस किलोमीटर है और एडन नहर वर्ष 1938 में दामोदर नदी से निकाली गई थी। ठीक, इन चीज़ों को आप याद रखिए। अब जो है हम मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में। ठीक, अब इस तरह से आपने जो है आज सभी नदियों के लगभग बारे में पढ़ लिया है। अब जो है कुछ दो चार नदियां बची हुई हैं, जैसे कि हगरी नदी, झेलम नदी, ठीक, और छोटी-छोटी नदियां जो हैं वो बची हुई हैं, उनको मैं जो है अगले लेक्चर में आपको बता दूंगा। ठीक, साथ में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं फिफ्टी क्वेश्चन करवाएंगे। आप देखेंगे कि इसी लेक्चर से और आपके अगले लेक्चर से ही जो है आपके सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। जो भी UPSSSC PET में नदियों से रिलेटेड एग्जाम में जो है पूछे जाएंगे क्वेश्चन, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, आपको सारे क्वेश्चन इन्हीं में से ही मिल जाएंगे। ठीक, आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। ठीक, इस चैनल पे अभी आपको जो है मैं सारा पूरा ज्योग्राफी का कंप्लीट सिलेबस करवा दूंगा, आपका वो कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें आपके वो पूरे नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। और बाकी आपकी एक जीके टेट टेन की सीरीज़ चली रही है, जिसमें ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर सारे सॉल्व करा रहा हूँ मैं, उसको भी देखते रहिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, और कोई हेल्प की ज़रूरत हो आप मुझे व्हाट्सएप करिए, कंप्लीट मैं आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दूंगा। ठीक, तो अब मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, जिसमें आपके इसको के कुछ क्वेश्चन भी रहेंगे, जिससे आपका एकदम कंप्लीट हो तैयार हो जाएगा। मिलेंगे अब अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।